एक लास्ट चीज बची है, homogeneous system of equation. Homogeneous system of equation यानी कि जिनमें सारे वेरिएबल्स की पावर सेम हो, कांस्टेंट टर्म है ही नहीं। आंख मीच के बड़े आराम से दिख रहा है कि इस सिस्टम का 0, 0, 0 यानी x को भी 0, y को भी 0, z को भी 0 डाल दो, ये solution तो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर ही रहा है, यानी सिस्टम कंसिस्टेंट तो है ही। कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट में भी बच्चों को कंफ्यूजन होता है, आज क्लियर कर देता हूं। कंसिस्टेंट का सिंपल सा मतलब है कि solution एग्जिस्ट, गिवन सिस्टम का कोई ना कोई solution आएगा, चाहे वो यूनिक आए चाहे वो इनफाइनाइट आए। और इनकंसिस्टेंट का मतलब, इनकंसिस्टेंट का मतलब कि solution एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। फिलहाल जो homogeneous system of equation है उसमें x को 0, y को 0 और z को 0 डालने पर सेटिस्फाई कर रहा है, यानी सिस्टम कंसिस्टेंट तो है ही है। अपन को इतना सा चेक करना है कि वो इनफाइनाइट वाला कंसिस्टेंट है या यूनिक वाला कंसिस्टेंट है। सोचने की जरूरत नहीं है। डेल्टा अगर नॉन जीरो आ रहा होगा यानी कि यूनिक solution आएगा, डेल्टा अगर नॉन जीरो आ रहा होगा यानी यूनिक solution आएगा, यूनिक solution यानी एक ही solution आएगा, तो वो solution तो 0, 0, 0 हो गया ना। और जब किसी सिस्टम में तीनों वेरिएबल की वैल्यू जीरो आती है या सभी वेरिएबल की वैल्यू जब जीरो आती है उसको बोलते हैं Trivial solution. जब सारे वेरिएबल जीरो आ गए उसको बोलते हैं Trivial solution. और डेल्टा अगर जीरो होता है तो अपन जानते हैं कि या तो जीरो solution आएगा या infinite solution आएगा, लेकिन जीरो solution अब की बार आ ही नहीं सकता क्योंकि homogeneous है तो solution तो एग्जिस्ट कर ही रहा है, यानी नो solution वाली तो कहानी है ही नहीं। तो डेल्टा जीरो करने पर एक ही कहानी बचती है, infinite solution. Infinite solution का मतलब तीनों वेरिएबल की वैल्यू जीरो के साथ साथ कुछ और भी वैल्यू, कुछ और भी वैल्यूज, कितनी वैल्यूज, infinite वैल्यूज, बहुत सारी वैल्यूज आएंगी। 0, 0, 0 के अलावा भी और बहुत सारी वैल्यूज आएंगी, यानी कि NONTRIVIALSOLUTION भी आएंगे। Trivial solution कौन से? जब सारे वेरिएबल की वैल्यू जीरो आए तो उसको बोला जाता है Trivial solution, जब जीरो के अलावा भी solution आए तो उसको बोला जाता है NONTRIVIALSOLUTION। दो नई टर्म आई इसमें, कंसिस्टेंट और ट्रिवियल। एक बार और रिपीट कर देता हूं, homogeneous system is always consistent क्योंकि एक solution तो आएगा ही आएगा। कंसिस्टेंट का मतलब जब सिस्टम का solution आए तो वो कंसिस्टेंट है, नहीं आए तो वो इनकंसिस्टेंट है।
फिर ये जो solution आया है अपन को पता करना है कि ये system यूनिक है या और भी solution आएंगे। तो अपन जानते हैं कि डेल्टा जब नॉन जीरो होता है तो यूनिक solution आता है, और वो यूनिक solution खुद zero comma zero comma zero है, और जब तीनों वेरिएबल की वैल्यू जीरो आती है तो उसको बोलते हैं Trivial solution. डेल्टा जीरो हो तो या तो नो solution आता है या infinite solution आता है। नो solution वाली तो कहानी हो ही नहीं सकती क्योंकि solution तो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, यानी कहानी बचेगी सिर्फ infinite solution वाली। Infinite solution का मतलब जीरो कॉमा जीरो के अलावा भी और बहुत सारे solution आएंगे, तो जीरो कॉमा जीरो कॉमा जीरो के अलावा भी solution आ रहे हैं तो ये कहलाएंगे non-trivial solution. JEE mains में इस टाइप के सवाल बहुत सारे आए हैं, उसमें बच्चों को कंफ्यूजन इसी, इसी बात का होता है कि ट्रिवियल है NONTRIVIAL समझ में नहीं आता, कंसिस्टेंट इनकंसिस्टेंट समझ में नहीं आता। अगर ये चीज आपको क्लियर नहीं है कमेंट में जरूर लिख देना, एक बार और समझाऊंगा, एग्जाम्पल लेके समझाऊंगा। इस वाली चीज का एग्जाम्पल नहीं ले रहा हूं क्योंकि एक ही तरह के सवाल आएंगे। डेल्टा निकालना है, Trivial solution निकाला है, लिखा है तो नॉन जीरो करना है, NONTRIVIAL लिखा है तो इक्वल टू जीरो करना है। इक्वल टू जीरो करोगे तो infinite solution आएंगे, infinite आएंगे तो इसके अलावा भी और बहुत सारे solution आएंगे, यानी कि NONTRIVIAL SOLUTION भी आएंगे। Thank you.